नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका प्रयास के इस डिजिटल मंच पे। और दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं, अभी अपन सॉल्यूशन करेंगे CET 10+2 5 February 2023 के इवनिंग शिफ्ट के पेपर का सॉल्यूशन करेंगे। देखो दोस्तों, बिना विलंब किए हुए अपन स्टार्ट कर देते हैं। देखो क्वेश्चन क्या है अपना, क्वेश्चन अपन को ये बोल रहा है कि आठ कीवी चालीस रुपए में बेचकर एक आदमी को बीस प्रतिशत का नुकसान होता है, तो तीस रुपए में कितनी कीवी बेचेगी, बीस प्रतिशत का लाभ होता है। सिंपल सा क्वेश्चन है, इधर देखिएगा कैसे सोल्व करते हैं। आठ कीवी चालीस रुपए में बेचकर एक आदमी को बीस प्रतिशत का नुकसान होता है, तो चालीस रुपए में कितनी कीवी बेचता है, आठ कीवी बेचता है। बीस प्रतिशत का नुकसान होता है तो ये अस्सी परसेंट के बराबर है। इंटू एक सौ बीस कर दो आप, बीस परसेंट लाभ कमाना चाहते हो। चालीस का भाग दो बार और इधर दो का भाग साठ बार, इधर चार का भाग दो बार और चार का भाग पंद्रह बार। ये लो, बताया हुआ है आपको क्या सिस्टम होता है। पंद्रह बट्टा दो का मतलब होता है पंद्रह रुपए में दो कीवी बेचो, और पंद्रह रुपए में दो कीवी बेचोगे तो तीस रुपए में कितनी कीवी बेचोगे, चार कीवी। इसका राइट आंसर होगा जो फर्स्ट ऑप्शन में पड़ा। अगर पंद्रह रुपए में कोई दो कीवी बेचता है, अमाउंट हमेशा ऊपर आता है मूल्य में और क्वांटिटी हमेशा नीचे आती है, क्वांटिटीज नीचे आती है, तो पंद्रह रुपए में दो कीवी बेचेगा तो मुझे एक बात बताओ, तीस रुपए में कितने कीवी बेचेगा, चार कीवी बेचेगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो। अगला क्वेश्चन है पंद्रह संख्याओं का औसत चालीस है, इनमें प्रथम आठ संख्याओं का औसत तीस और अंतिम आठ संख्याओं का औसत पचास है, तो आठवीं संख्या आपको बतानी है। दो तरीके हैं इसको करने के, एक डायरेक्ट ट्रिक होती है और एक इसको बेसिक से कर सकते हो। बिल्कुल, जय श्री कृष्णा अनुसुईया। हाँ जी, पंद्रह संख्याओं का औसत चालीस है तो एक तरीका तो यह है चालीस को पंद्रह से गुणा कर लो, पंद्रह चौके साठ, सभी संख्याओं का योग आ जाएगा छह सौ। और एक कह रहा है आठ संख्याओं का औसत तीस है तो आठ संख्याओं का योग हो जाएगा तीस इंटू आठ कर लो, आठ तीन चौबीस, दो सौ चालीस, ओके। प्लस अंतिम आठ संख्याओं का औसत पचास है तो पांच आठ चालीस, ये चार सौ हो गया, तो चार सौ और दो सौ चालीस कितना हो गया, छह सौ चालीस, कितना हो गया, छह सौ चालीस हो गया। ये लो साहब, ये छह सौ चालीस हो गया आपके पास में। और छह सौ चालीस हो गया तो इसमें बीच वाली एक संख्या ऐसी है जो दो बार रिपीट हुई है, और बीच वाली संख्या अगर दो बार रिपीट हुई है तो अपन जानते हैं कि वो जो एक्स्ट्रा है इस छह सौ चालीस में, ये चालीस वो आठवीं संख्या ही है, तो ये राइट आंसर ये डी में पड़ा, इसका चालीस आंसर सही होगा, ठीक है। इसका एक ट्रिक है बिल्कुल mix add. Good good evening सभी को। हाँ जी, तो इसका राइट आंसर आप ऐसे भी दे सकते हो चालीस ही, कि सभी संख्याओं का एवरेज पहले लिख लो पचास चालीस है, ठीक है, और इनमें से प्रथम आठ का तीस का दस कम है, इसका मतलब आठ इंटू दस माइनस का प्लस अंतिम आठ का दस ज्यादा है पचास है तो, तो ये हो जाएगा आठ इंटू प्लस का दस, तो ये इस प्रकार से राइट आंसर कैंसिल आउट हो गया, चालीस आ जाएगा। आपको आंसर फटाफट मैच कर लेने हैं इनके, अलग अलग पैटर्न पे नहीं जाना है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो भी, अगला क्वेश्चन छह और सात नंबर क्वेश्चन हो गए, इसके बाद में 18 नंबर क्वेश्चन है अपना, 14 और 18 नंबर क्वेश्चन। मैथ्स के पेपर का सॉल्यूशन करवा रहा हूं मैं, वन बाई वन आपको सारे क्वेश्चंस का सॉल्यूशन मिलेगा, ठीक है। हाँ जी, देखो पहले 14 नंबर क्वेश्चन आ गया कि दी गई संख्याओं में से कौन सी संख्या घटाई जाए कि शेष संख्याएं समानुपाती हो। तो आप एक काम करना, इनमें से घटा घटा कर देख लेना सिंपली, अगर कम से कम संख्या छह घटाओगे तो ये समानुपाती हो जाएगा। प्रत्येक संख्या में से छह घटाओ आप, पहली तेईस में से छह घटाओगे ये सत्रह को बिलोंग करने लग जाएगी, अगली तीस में से छह घटाओगे ये चौबीस को बिलोंग करेगी, अगली सत्तावन में से छह घटाओगे इक्यावन को बिलोंग करेगी, और अगली अठहत्तर में से आप छह घटाओगे ये बहत्तर को बिलोंग करेगी। और यहां पे आप मध्य पदों का गुणनफल बराबर बाह्य पदों का गुणनफल करेंगे तो बराबर वैल्यू आएगी आपके पास में, कितनी आएगी? हाँ बिल्कुल धर्मपाल जी नमस्कार। हाँ जी, तो देखो बराबर वैल्यू आएगी, इसका मतलब प्रत्येक संख्या में से क्या घटाना पड़ेगा, छह घटाना पड़ेगा। बहुत ही शानदार क्वेश्चन। इधर देखो नेक्स्ट आगे। हाँ जी, तो ये चार शिफ्ट के जो पेपर दे चुका है वो ध्यान से देख लो, और जो पांच और छह नंबर शिफ्ट की इलेवन फरवरी को एग्जाम होनी है उनके लिए ये हिंट है कि क्वेश्चन ऐसे यानी है, समबाहु त्रिभुज का बार बार आ रहा है क्वेश्चन, ठीक है। तो देखो एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल आपको 400 अंडररूट तीन वर्ग मीटर दे रखा है, तो इसका परिमाप कितना होगा? समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है अंडररूट तीन बटा चार, अंडररूट तीन बटा चार ए स्क्वायर, अंडररूट तीन बटा चार ए स्क्वायर बराबर आपके पास में दे रखा है 400 अंडररूट तीन। कितना दे रखा है? 400 अंडररूट तीन दे रखा है, ठीक है। तो ये समबाहु त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है इसे 400 अंडररूट तीन को अंडररूट तीन बटे चार ए स्क्वायर के बराबर कर दो, और बराबर करोगे तो अंडररूट तीन से अंडररूट तीन कट जाएगा, ये 1600 हो जाएगा। तो ए स्क्वायर बराबर 1600 है, तो आप कॉमन सेंस लगाना, 1600 ए स्क्वायर का मान 1600 है, तो ए का मान कितना होगा? ए का मान 16 का वर्गमूल होता है 4 और 100 का वर्गमूल होता है 10 से। ए का मान 40 आ गया और ए का मान 40 आ गया, तो इसका परिमाप तीनों भुजाओं का योग है, तो ये हो जाएगा आपके पास में 120 से। जो 4 तारीख इवनिंग शिफ्ट को प्रश्न था वैसा का वैसा 5 तारीख इवनिंग शिफ्ट को प्रश्न आ गया है। परिमाप तीनों भुजाओं का योग होता है तो 40 3 120, ये आपका 18 नंबर क्वेश्चन हो गया। देन उसके बाद में देखो 51 नंबर क्वेश्चन देखो, 51 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 51 नंबर क्वेश्चन, ये लो साहब, ये स्टेट से संबंधित 51 नंबर क्वेश्चन आ गया। एक महाविद्यालय में पाई चार्ट द्वारा कार्यरत पांच विभिन्न संकायों में शिक्षकों के प्रदर्शित प्रदर्शित किया जाता है। महाविद्यालय में 108 शिक्षक कुल हैं, टोटल 108 दे रखे हैं आपको, ठीक है, कोई बात नहीं है। टोटल आपको कितने दे रखे हैं? 108 दे रखे हैं। 108 शिक्षक टोटल अगर दे रखे हैं, तब कला, विधि एवं शिक्षा के कुल शिक्षक हैं शेष दो संकायों से कितने अधिक हैं? कला, विधि और एक तो कला और एक विधि और एक शिक्षा, इन तीनों के जोड़ने हैं। तो कला के 100 हैं, विधि के 50 हैं और शिक्षा के कितने हैं? 40 हैं। तो ये टोटल कितना होगा? 190। इनका तीनों का टोटल 190 डिग्री होगा। ओके, साथ ही साथ ये कह रहा है अन्य दो का, तो 90 और 80 कितना होगा, 170 डिग्री होगा। तो ये कह रहा है कितना अधिक है, तो बताओ डिग्री में कितना अधिक है, 20 डिग्री। डिग्री में 20 डिग्री अधिक है, 360 डिग्री में से 20 डिग्री कितना होता है, तो उतना ही 108 में से कितना होगा। देखो 0 से 0 कट जाएगा, 36 3 108 और 3 दूनी 6, तो कितने अधिक होंगे, 6 अधिक होंगे। राइट आंसर कौन से ऑप्शन में पड़ा, फर्स्ट ऑप्शन में पड़ा। इस प्रकार से राइट आंसर इसका कौन सा होगा, फर्स्ट 6 अधिक हो जाएंगे। नेक्स्ट इसके बाद में 50 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलो देखो 50 नंबर क्वेश्चन, हाँ जी लो भाई, कबड्डी टीम द्वारा बनाए गए अंक इस प्रकार हैं, तो इनकी माध्यिका पूछी है। इसको असेंडिंग या डिसेंडिंग किसी भी ऑर्डर में लिख लो आप, आरोही या अवरोही क्रम में लिख लो। तो सबसे पहले मैं इसमें वैल्यू लिख लेता हूं कितनी, तीन। कितनी लिख लेता हूं, तीन लिख ली। तो मैंने तीन लिख ली, तीन के बाद में मैंने क्या लिख लिया, पांच लिख लिया, ठीक है। तीन के बाद में अगला पांच वैल्यू है, फिर सात कितनी बार आया है, दो बार आया है, तो दो बार आप सात डाल दीजिएगा, एक बार सात और दूसरी बार सात, ठीक है, ओके। इसके बाद में अगली वैल्यू दो बार आठ है, तो दो बार आठ डाल दीजिएगा, ये मैंने आठ डाल दिया और ये आठ डाल दिया, ओके। इसके बाद में आठ के बाद में अगली वैल्यू दो बार आपके पास में दस है, दो बार कितना है, दस है, ये एक बार दस और फिर अगली बार दस, ओके। फिर उसके बाद में अगली वैल्यू कौन सी है, चौदह है, ये लो फोर्टीन डाल दिया मैंने, और फोर्टीन डालने के बाद में अगली वैल्यू कितनी है, फिफ्टीन है, तो ये फिफ्टीन। आरोही या अवरोही क्रम में तो माध्यिका निकालने के लिए लिखना ही पड़ेगा आपको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में। पंद्रह हो गया, चौदह हो गया, पंद्रह हो गया, उसके बाद में अगली वैल्यू कौन सी है, अट्ठारह हो गई, ठीक है, ये लो अट्ठारह लिख दिया। अट्ठारह के बाद में अगली वैल्यू कौन सी है आपके पास में, पच्चीस, सॉरी पच्चीस हो गया, ये लो पच्चीस डाल दिया। पच्चीस के बाद में सत्ताईस हो गया, अगली वैल्यू सत्ताईस है, और सत्ताईस के बाद में एक वैल्यू कौन सी है, उनतीस है। सत्ताईस के बाद में एक वैल्यू कौन सी है, उनतीस है, और उनतीस के बाद में लास्ट वैल्यू एक और बचती है पचास, ठीक है। तो ये टोटल कितने डेटा हो गए, टोटल डेटा गिन लो आप कितने हो गए। ये लो साहब, सत्रह को एक बार कम काउंट किया है अपन ने, सत्रह कम डाला है, तो पंद्रह के बाद में एक बार क्या लिख देते हैं, सत्रह, ये लो सत्रह भी काउंट हो गया। अब बताओ मुझे ये टोटल डेटा कितने हैं, टोटल डेटा आपने कितने काटे हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सोलह है। इसका मतलब ये आठवें और नौवां पद होगा, इनका औसत ही माध्यिका कहलाता है। तो आठवां और नौवां, इसका मतलब सात उड़ाने हैं आपको, तीन उड़ा दिए, तीन छह और एक सात, इन दोनों का औसत, इन दोनों का औसत आएगा साहब बीस। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा, बीस होगा। तो अब मैं इसका आपको सीधा ही आंसर ही यहां पे वैल्यू डलवा देता हूं। आंसर इसका कितना होगा, बीस होगा। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा, बीस हो जाएगा। यहां माध्यिका कितनी, सॉरी बारह हो जाएगी माध्यिका, ठीक है, दस और चौदह का बीच का मान हो जाएगा। ये फिफ्टी नंबर क्वेश्चन हो गया। देन इसके बाद में फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन देखो भाई।
44 नंबर क्वेश्चन आपके कॉन्ग्रुएंस प्रॉपर्टी ऑफ ट्रायंगल्स का है। कॉन्ग्रुएंस प्रॉपर्टी ऑफ ट्रायंगल्स क्या कहते हैं कि अगर दो त्रिभुज सर्वांगसम हैं तो उनके संगत भुजाएं बराबर होती हैं। एबी के बराबर पीक्यू होगा, एबी के बराबर पीक्यू बिल्कुल ट्रू बात है। और उसके बाद में बीसी के बराबर एस क्यूआर होगा, बीसी बराबर क्यूआर होगा, बिल्कुल ट्रू बात है। उसके बाद में एसी बराबर पीआर होगा, करस्पॉन्डिंग साइड्स इक्वल होती है। ये देखो बीसी इधर से सेकंड और थर्ड वर्टेक्स ले रखा है और इधर से देखो फर्स्ट और सेकंड वर्टेक्स ले रखा है। इसका मतलब ये स्टेटमेंट क्या है, गलत है, ये स्टेटमेंट सही नहीं हो सकता। संगत भुजाएं क्या होती हैं, समानुपाती होती है सर्वांगसम त्रिभुजों की। नेक्स्ट इसके बाद में देखो 64 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 64 नंबर क्वेश्चन ये लो साहब, एक पिता व पुत्र की आयु का अनुपात एक अनुपात चार है, उनकी आयु का गुणनफल एक सौ छियानवे है। बाप और बेटे की आयु का अनुपात एक अनुपात चार है, तो यहां से बिल्कुल निकिता जी गुड इवनिंग आपको भी। हाँ, इनकी आयु का अनुपात एक अनुपात चार है तो इनका गुणनफल कितना होगा, चार होगा। इनका गुणनफल दोनों का चार होगा तो ये चार ही बराबर एक सौ छियानवे के कर दो, चार बराबर एक सौ छियानवे तो एक बराबर कितना होगा, चार का भाग गया चार बार, चार नाम छत्तीस उनचास, एक बराबर उनचास। तो जब जब दो अनुपातों का गुणनफल, वर्गों का योग, वर्गों का अंतर, क्षेत्रफल वगैरह दिया हुआ, रवि बिल्कुल बिल्कुल रवि प्रकाश हेलो, हाँ जी देखो जब जब दो अनुपातों का गुणनफल होता है तो वर्गमूल अवश्य लेते हैं, तो एक बराबर कितना होगा, सात होगा, और एक बराबर सात होगा तो यहां पुत्र की आयु तो कितनी होगी, सात साल, और पिता की आयु कितनी होगी, सात चौके अट्ठाईस वर्ष। कह रहा है पांच साल बाद में बाप बेटे की आयु का अनुपात कितना होगा, सात वाला पांच साल बाद में पांच बढ़ जाएगा, पांच बढ़ जाएगा तो बारह हो जाएगा, और अट्ठाईस वाला पांच बढ़ेगा तो ये तैतीस हो जाएगा। तो तैतीस और बारह का अनुपात अगर लेना हो आपको तो चार का भाग कितनी बार, तीन बार, चार का भाग तीन बार और चार का भाग ग्यारह बार, तो ये तीन अनुपात ग्यारह कौन से ऑप्शन में है, ये राइट आंसर, सॉरी तीन का भाग इधर चार बार जाएगा, कितनी बार जाएगा, तीन का भाग चार बार जाएगा बारह में, तो बारह में तीन का भाग चार बार जाएगा तो ये हो जाएगा आपके पास में, ये हो गया बारह, और बारह में चार का भाग कितनी बार गया, सॉरी तीन का भाग चार बार गया, तो चार अनुपात ग्यारह हो गया, कितना हो गया, चार अनुपात ग्यारह हो जाएगा। तो ये चार अनुपात ग्यारह कौन से ऑप्शन में, ये देख लो आप डी ऑप्शन में पढ़ाइए, चार अनुपात ग्यारह इसका क्या होगा, राइट, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। हाँ बिल्कुल निकिता, जो पढ़ाया वही आया, वही आता है एग्जाम में जो पढ़ाया जाता है, ठीक है। हाँ जी नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्या है आपके पास में, 61 नंबर क्वेश्चन है। 61 नंबर क्वेश्चन क्या है देखो, 61 नंबर क्वेश्चन, 61 नंबर क्वेश्चन आसन कोण से संबंधित आ चुका है। मैंने बताया था आपको कि आसन कोणों से संबंधित कोई न्यूमेरिकल प्रश्न आ सकता है या आसन कोणों की परिभाषा आ सकती है। तो आसन कोण से संबंधित एडजेसेंट एंगल होते हैं, उन दोनों का योग 180 कोई जरूरी नहीं होता, लेकिन एक ही सीधी रेखा पर बने हुए आसन कोण है, ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है बंधु, ध्यान रखना इसका।
एक ही सरल रेखा पर बने हुए दो आसन कोण, याद आ रहा है क्या कुछ? जब एक ही सरल रेखा पर दो आसन कोण बनते हैं तो इनका योगफल कितना होता है? 180 होता है। इन दोनों का योग 180 होता है। तो चार अनुपात पांच देर का है, तो यहां से नौ बराबर कितना? 180, और नौ बराबर 180 तो एक बराबर कितना? एक बराबर 20 डिग्री, और एक बराबर 20 डिग्री तो बताओ चार बराबर कितना होगा? 20 चौके 80 डिग्री। तो सबसे छोटा कोण पूछा है तो छोटा कोण कितना होगा? 80 डिग्री, जो कि कौन से ऑप्शन में पड़ा है? फर्स्ट ऑप्शन में पड़ा है। ये 61 नंबर क्वेश्चन लीजिएगा। नेक्स्ट इसके बाद में 54 नंबर क्वेश्चन देखो भाई, 54 नंबर क्वेश्चन क्या है? 54 नंबर क्वेश्चन है कि एक वर्ताकार, सॉरी 42 मीटर व्यास के एक वर्ताकार घास के मैदान के चारों ओर 3.5 मीटर चौड़ा रास्ता बनाया जाता है। रास्ते पर चार रुपए प्रति वर्ग मीटर की दर से दर से कंक्रीट बिछाने का खर्चा आपको पूछा है। तो 42 मीटर का व्यास है और 42 मीटर का व्यास है तो मुझे एक बात यहां से ये बताना कि इसकी त्रिज्या कितनी होगी। इसकी त्रिज्या आपके पास में आंतरिक त्रिज्या होगी 21। कितनी होगी? 21। इसके बाहर की ओर एक रास्ता बनाया जाता है। इसके बाहर की ओर अगर आप रास्ता बनाओगे और वो रास्ते की चौड़ाई कितनी है? 3.5 मीटर, तो ये बाहर की ओर 3.5 मीटर चौड़ा है। ये 3.5 मीटर चौड़ा है तो बड़ी त्रिज्या कितनी होगी? कैपिटल आर कितनी होगी? तो कैपिटल आर आपके पास में होगी 21 प्लस 3.5, 24 पॉइंट कितनी, ये 24 पॉइंट कितनी हो जाएगी? 5 हो जाएगी। अब बताओ इस बीच वाली रिंग का क्षेत्रफल, बड़े वर्त का क्षेत्रफल माइनस से छोटे वर्त का क्षेत्रफल, pi capital R square minus pi small R square. और अगर आप पाई को कॉमन ले लेते हैं बाईस बटे सात को, तो capital R square minus small R, capital R square मतलब 24.5 का स्क्वायर, किसका स्क्वायर? 24.5 का स्क्वायर, 24.5 का स्क्वायर माइनस स्मॉल are 21 का स्क्वायर, किसका स्क्वायर? 21 का स्क्वायर। अब आपको पता है कि ये बाईस बटा सात तो एज इट इज है, कोई दिक्कत नहीं है इसको तो, ओके। अब 24.5 में एक बार तो 21 को जोड़ दो और एक बार घटा लो या इनके स्क्वायर करके घटा लो। तो एक बार मैं जोड़ देता हूं, तो जोड़ूंगा तो ये 45.5 आ जाएगा। कितना आ जाएगा? 45.5 आ जाएगा। तो ये तो पैंतालीस दशमलव कितना आ गया? 5 इंटू घटाऊंगा तो कितना आएगा? वही 24.5 में से 21 घटाओगे तो 3 पॉइंट कितना आएगा? 3.5 आ गया। अब मुझे एक बात बताओ, अगर मैं 7 का भाग 3.5 में दूं तो पॉइंट पांच बार सात पांच पैंतीस, पांच से अगर 22 को गुणा करूं तो बाईस पांच एक सौ दस होता है, लेकिन पॉइंट अगर जीरो को खा जाएगा तो 11 बचेगा। और 11 को मैं अगर चौवालीस पैंतालीस पॉइंट पांच से गुणा करूंगा तो ग्यारह पांच पचपन पॉइंट लगेगा, ठीक है। ग्यारह पांच पचपन और पांच साठ, छह कैरी फॉरवर्ड करेगा, ग्यारह चार चौवालीस और छह कितना हो जाएगा? 50 हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपके पास में।
पांच सौ पॉइंट पांच हो गया। ये वर्ग मीटर में क्षेत्रफल आ गया, इसको चार से गुणा कर दो तो 500 का चार गुणा तो 2000 और पॉइंट पांच का चार गुणा कितना हो जाएगा, ये आपके पास में दो रुपए हो जाएंगे। तो 2000 प्लस दो रुपए टोटल कितने, 2002 रुपए। ये कौन से ऑप्शन में पड़ा, ये आपके सी ऑप्शन में पड़ा है। तो इसका राइट आंसर कितना होगा बंधु, इसका राइट आंसर होगा, ये देखो 2002 रुपए। कितने रुपए होंगे, 2002 रुपए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये लो देखो 2002 रुपए हो जाएगा इसका। लो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन 54 के बाद क्वेश्चन कौन सा आएगा आपके पास में, 54 के बाद में क्वेश्चन आएगा आपके पास में 72। कितना आएगा, 72 आएगा। ये देखो भाई 72 नंबर क्वेश्चन देखो, 72 नंबर क्वेश्चन ये रहा। ये लो, ये एक आपके गुणनखंड से संबंधित प्रश्न आया है। गुणनखंड से संबंधित प्रश्न का मैंने आपको एक ही चीज बताई थी, आज तक अधीनस्थ बोर्ड ने, आज तक अधीनस्थ बोर्ड में, हाँ जी ममता बहुत बहुत धन्यवाद आपका, हाँ बिल्कुल, आज तक मैंने कहा था कि अधीनस्थ बोर्ड की एक खास बात रही है, इवन अधीनस्थ बोर्ड नहीं, बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन की भी खास बात रही है। गुणनखंड के मामले से बच्चे बहुत ज्यादा डरते हैं, लेकिन ये गुणनखंड का बहुत ही सिंपल प्रश्न आया। मैं फिर बता दूं आपको कि गुणनखंड करना पूछता है और आप ऑप्शनों को गुणा कर लो, आपका राइट आंसर जो है वो आपको मिल जाएगा। इस क्वेश्चन का थोड़ा डिस्प्ले नहीं हो रहा है आपको, तो मैं इसको अच्छे से क्लियर कर देता हूं। देखो क्या है, ये जो गुणनखंड आपको पूछा है वो पूछा है एक्स की पावर चार, एक्स की पावर चार प्लस से पांच एक्स की पावर तीन, पांच एक्स की पावर तीन प्लस से छह एक्स स्क्वायर का गुणनखंड पूछा है। ये लो जी साहब, आप ऑप्शनों को गुणा कर लो या किसी को कॉमन ले लो। अगर आपने ऑप्शन गुणा कर लिए तो भी आपका काम हो गया, मैं फिर बता रहा हूं। और थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर है, थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर है, इसको आप मल्टीप्लाई कर लो। मैं बता देता हूं किसी का कोड कुछ भी हो सकता है, लेकिन थर्ड ऑप्शन में क्या है, थर्ड ऑप्शन में है इसका x square into x plus तीन, एक्स प्लस कितना तीन इंटू एक्स प्लस दो है। ये राइट आंसर होता, क्यों होता देख लो, एक्स को एक्स से गुणा करते तो एक्स का क्या आता, स्क्वायर आता, प्लस एक्स को दो से गुणा करते तो दो एक्स आता, एक्स को तीन से गुणा करते तो तीन एक्स, तो टोटल पांच एक्स हो जाता। तीन को दो से गुणा करते तो प्लस का कितना आ जाता, छह, और बाहर में क्या पड़ा है, एक्स स्क्वायर। ये ले, एक्स स्क्वायर को अंदर गुणा करूंगा तो एक्स की पावर चार, एक्स की पावर चार प्लस पांच एक्स की पावर कितनी, तीन। अरे ऑप्शन को गुणा करना बताया था, एचएमजे कॉन्सेप्ट यूज करना था क्या, कम, कमेंट करके बताओ। मैंने आपको एचएमजे कॉन्सेप्ट बताया था और एचएम, बिल्कुल Sunita good evening, HMJ concept use नहीं करना था यहां पे। एचएमजे करते हैं जब बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आता है तब सीधा इसको ऑप्शनों से गुणा कर सकते थे। ऑप्शन में दिखा दूं कि वो वाला सही है जिसमें एक्स स्क्वायर एक्स प्लस तीन और एक्स प्लस दो लिख रखा है, वही क्या होगा, राइट आंसर होगा। ये आपका 72 नंबर का क्वेश्चन हो गया। 72 के बाद में देखते हैं आपके पास में हो रहे 113, ठीक है। तो 113 नंबर का क्वेश्चन देखो क्या है। हाँ जी, 113 नंबर के क्वेश्चन पे चलो सीधे। 113, 113 नंबर क्वेश्चन कौन सा है उस पे चलते हैं सीधा अपन। ले भाई ये ले 113। फिर भी समझ जाओ, अभी भी वक्त है जिनकी दो शिफ्ट के पेपर बचे हैं। हाँ जी, फिर समझ जाओ इन क्वेश्चनों से, ये वही क्वेश्चन है आपके वापस बार बार रिपीट होने वाले। 6 मीटर ऊंचा एक खंबा जमीन पर, 6 मीटर ऊंचा एक खंबा जमीन पर दो अंडररूट तीन मीटर लंबी छाया डालता है। अगले ने प्रश्न टोटल 6 बनाए हैं, टोटल 6 प्रश्न बनाए, 4 क्वेश्चन आ गए हैं, 2 और आएंगे, मैं फिर बता दूं आपको। फिक्स क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन वापस आएंगे। एक खंबा 6 मीटर ऊंचा है, चलो ठीक है कोई बात नहीं है, 6 मीटर ऊंचा है, और दो अंडररूट तीन मीटर की परछाई बनाता है, इसको मान लो थीटा। बता दो भाई ये थीटा कितना होगा, तो टेन थीटा बराबर, टेन थीटा बराबर, ये देखो लेवल धीरे धीरे बढ़ रहा है। सिंपल क्वेश्चन आ रहे थे, छह बट्टे कितना, दो अंडर रूट तीन। मुझे एक बात बताओ, ऊपर नीचे मैं अंडर रूट तीन से गुणा कर दूं, ऊपर नीचे अगर अंडर रूट तीन से गुणा कर दूं तो नीचे तो अंडर रूट तीन इंटू अंडर रूट तीन कितना होगा, तीन हो जाएगा, और ये तीन इंटू दो छह, छह से छह पूरा का पूरा कट जाएगा, ऊपर अंडर रूट तीन आएगा। और टेन थीटा बराबर अंडर रूट तीन किस पोजीशन में आता है, याद करो, टेन जीरो पर जीरो, टेन नब्बे पर इंफिनिटी और टेन पैंतालीस पर एक, टेन तीस पर एक बटा अंडर रूट तीन और टेन साठ पर आता है एक बटा अंडर, सॉरी सिर्फ अंडर रूट तीन। तो सिर्फ अंडर रूट तीन किस पे आएगा, साठ डिग्री पर आएगा। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा, साठ डिग्री होगा। ये 113 नंबर क्वेश्चन हो गया। 121 नंबर क्वेश्चन, ठीक है, हाँ जी 121 नंबर क्वेश्चन, बहुत बहुत शुक्रिया ममता आपका। नेक्स्ट देखो भाई 121 नंबर क्वेश्चन देखो भाई, 121 नंबर प्रश्न, फिक्स प्रश्न है, मैं फिर बता रहा हूं, सिंपल इंटरेस्ट का। अगले ने नहीं पूछा कोई लेवल का प्रश्न, बहुत ही सिंपल प्रश्न, जैसी दर वैसा ही समय होना चाहिए। लो भाई बता दो इसको। हाँ जी 121 नंबर क्वेश्चन है, आपकी सीरीज का देख लीजिएगा आपके ये कौन सा प्रश्न है। और यहां पे अठहत्तर सौ रुपए का छह से दो बटा तीन प्रतिशत वार्षिक दर से प्रतिवर्ष की दर से नौ माह का सिंपल इंटरेस्ट पूछा आपको। और सिंपल इंटरेस्ट का सीधा सीधा फंडा है, प्रिंसिपल लिख लो अठहत्तर सौ रुपए, कितना लिख लिया, ये अठहत्तर सौ रुपए लिख, अठहत्तर हजार रुपए लिख लिया मूलधन इंटू दर कितनी है छह तीन अट्ठारह और दो कितना बीस बटा तीन, लेकिन बंधु प्रतिशत अठेगा तो बीस बटा तीन नहीं, बीस बटा तीन सौ इंटू नौ महीने का पूछा है तो नौ महीने को बारह का भाग देके वर्ष में बदल दो। ये लो साहब, अब देखो भाई कैलकुलेट कर लो, दो जीरो से ये मैं दो जीरो उड़ा देता हूं, ओके। तीन का भाग ऊपर, तीन का भाग तीन बार, और इस तीन का भाग बारह में कितनी बार, चार बार, और चार का भाग बीस में पांच बार। एक जीरो तो पहले से है अठहत्तर सात सौ अस्सी के, आठ पांच चालीस और सात पांच पैंतीस और तीन उनचालीस, तो ये उनचालीस सौ कौन से ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में। राइट आंसर उनचालीस सौ होगा इस क्वेश्चन का। ये लो सिंपल इंटरेस्ट का क्वेश्चन है जिसमें आपको साधारण ब्याज पूछा है। क्या पूछा है, साधारण ब्याज। और 133 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं इसी श्रृंखला में। 133 नंबर क्वेश्चन देखो भाई, 133 नंबर प्रश्न ये रहा। ये लो साहब, रेखिक समीकरणों में दो ही प्रकार के प्रश्न बनते हैं। एक तो दो चरों वाले रेखिक समीकरण में दोनों चरों के मान निकालना, और एक सिंपल सा प्रश्न कि हलों की प्रकृति, नेचर ऑफ रूट्स इनके उन क्या होते हैं वो चेक करना। बस दो ही चीज देखनी होती है आपको। तो यहां सिंपली कभी नेचर का प्रश्न आता है और कभी आता है वो वैल्यू निकालने का। सिंपल बात करूं मैं आपसे कि दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर सेवेंटी नाइन है, तो मुझे एक बात बताओ, सिंपली दो एक्स माइनस तीन वाई, तो दो एक्स माइनस तीन वाई, दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर सेवेंटी नाइन दे रखा है, ओके। अब मुझे एक समीकरण नंबर दो दे रखी है एक्स प्लस छह वाई बराबर सैंतालीस, तो मैं इसको दो एक्स बनाना चाहता हूं ताकि मेरे पास में किसी भी एक चर का वैल्यू सेम हो जाए, गुणांक सेम हो जाए, कोएफिशिएंट सेम हो जाए। तो दो एक्स प्लस बारह वाई, दो एक्स प्लस बारह वाई, दो से गुणा कर रहा हूं समीकरण नंबर दो को, सैंतालीस का डबल कितना होता है, नाइंटी फोर होता है। कितना होता है, नाइंटी फोर। घटा लीजिएगा समीकरण नंबर एक से समीकरण नंबर दो, घटाओगे तो ये माइनस दो एक्स से प्लस दो एक्स कट गया, माइनस का बारह और माइनस का तीन, माइनस का पंद्रह वाई, ये माइनस का पंद्रह वाई तो ठीक है बराबर। ये देखो 79 से 94 15 ज्यादा है तो माइनस का 15 आ जाएगा। अब मुझे ये बताओ माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, y साइलेंट हो गया, y का वैल्यू एक हो गया, y का वैल्यू एक हो गया तो x का वैल्यू निकाल लीजिएगा आप। X का वैल्यू कितना आएगा यहां से, x बराबर, x बराबर आएगा छह एकम छह और छह घटाओगे तो इकतालीस आएगा। अब लो भाई x का मान इकतालीस आ गया और y का मान एक है, दोनों का अंतर पूछा है, इकतालीस में से एक घटा लो और इकतालीस में से एक घटाओगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा, चालीस होगा। ये आपके पास में दो चरों वाले रेखिक समीकरण से संबंधित प्रश्न आ गया। अब 131 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। 131 नंबर क्वेश्चन क्या है, ये लो साहब, ये लॉग का प्रश्न, लॉग की प्रॉपर्टी ध्यान रखनी है आपको। किसकी प्रॉपर्टी, लॉग की प्रॉपर्टी ध्यान रखनी है आपको।
और लॉग की सिंपली प्रॉपर्टी क्या होती है, लॉग की एक प्रॉपर्टी आपको मैंने बता रखी है कि लॉग इस प्रकार का कोई प्रश्न हो, लॉग ए बेस में बी है, तो इसकी प्रॉपर्टी होती है कि इनका बेस तो कुछ भी लगा लो चाहिए, लेकिन ऊपर वाला लॉग है ये ए ऊपर चला जाएगा और अपॉन में नीचे ये बेस है ये आ जाएगा लॉग बी। क्या हो जाएगा, लॉग बी हो जाएगा आपके पास में। ये लो साहब लॉग बी हो गया, ठीक है, लॉग ए अपॉन लॉग बी हो जाता है। तो ये सारे इसी तरीके से मूवमेंट करेंगे। लॉग दो बेस में तीन है तो इसको लिख सकता हूं लॉग दो बटे लॉग तीन। आप समझने की कोशिश करो इसको कि मैं इसको लिख दूं लॉग दो बटे लॉग तीन, लॉग दो बटे लॉग तीन लिख दिया। पहले को मैंने लिखा है सिर्फ, पहले को मैंने लॉग दो बटे लॉग तीन लिख दिया। ये लो साहब एक बार इसको इरेज कर लेते हैं अपन। हाँ, तो इस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग पहले को मैं लॉग दो बटे लॉग तीन लिख दूं, तो पहले को तो मैं लिख सकता हूं लॉग दो बट्टे में लॉग तीन, क्या लिख सकता हूं, लॉग तीन इंटू, अगले को क्या लिखूंगा, लॉग तीन बटा लॉग चार, लॉग तीन बट्टे लॉग चार, लॉग तीन बटे लॉग चार, बेस है वो भी नीचे आ गया, ये लो ठाप, ठीक है। लॉग चार बटे लॉग पांच, लॉग पांच बटे लॉग छह, लॉग सात बटे लॉग छह बटे लॉग सात, लॉग सात बटे लॉग आठ, ये श्रृंखला गुणा की चलती जाएगी और लास्ट में आएगा लॉग सॉरी सात बट्टे में लॉग आठ, ये आएगा लास्ट में लॉग आठ, ये लो ऐसे आ जाएगा। अब बताओ ये लॉग तीन से लॉग तीन कट गया, लॉग से से लॉग चार कटता, लॉग पांच से लॉग पांच कटता, लॉग छह से लॉग छह और लॉग सात से लॉग सात, क्योंकि लॉग सात ये है तो लॉग सात ये नीचे भी रहता। अब बताओ ऊपर तो आ गया लॉग दो और नीचे क्या आ गया आपके पास में, नीचे आपके पास में आ गया लॉग आठ, ठीक है। तो लॉग दो बटे लॉग आठ है, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं क्या, लॉग दो तो ऊपर पड़ा रहेगा, ओके, लॉग आठ को ऐसे लिख दूं क्या, लॉग दो की पावर तीन, दो की पावर कितनी, तीन। बताओ बंधु तीन कहां आ जाएगी, पीछे आ जाएगी, और तीन पीछे आ जाएगी। तो ये आपके पास में देखो, हाँ जी, ये आपके पास में तीन इधर पीछे आ जाएगा और तीन पीछे आएगा तो मुझे ये बताओ लॉग दो से लॉग दो कट जाएगा और नीचे आएगा तीन, तो एक बट्टा कितना हो जाएगा तीन। तो एक बटा तीन कौन से ऑप्शन में है, इरेज करके बता देता हूं इनको। एक बटा तीन कौन से ऑप्शन में है वो इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो एक बटा तीन वाला देख लीजिएगा, एक बटा तीन सी ऑप्शन में है। ये लो साहब 131 नंबर क्वेश्चन। हाँ जी सर जी, आज मेरी सीईटी परीक्षा थी, आरपीएससी एग्जामिनर कैंसिल से नब्बे से अधिक प्रश्न पूछे गए हैं। हाँ जी चैनल सर इसकी।
जांच होनी चाहिए। हाँ बिल्कुल आरपीएससी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। क्वेश्चन आने चाहिए कहीं से भी आए। हाँ जी 131 नंबर क्वेश्चन हो गया। 129 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं अपन। 129 नंबर क्वेश्चन, अरे लो भाई स्क्वायर रूट पूछा है इसका आपको, क्या पूछा है? स्क्वायर रूट पूछा है आपको, इसका वर्गमूल पूछा है, ठीक है। और वर्गमूल पूछा है तो आपको सिंपली इसका दो तरीके बताए हुए हैं वर्गमूल निकालने के, लेकिन मुझे पता है कि इसमें आपका सेकंड तरीका काम में आएगा, विधि वाला, ठीक है। तो मेथड क्या कहती है? मेथड किसी भी संख्या का वर्गमूल निकालती है तो नौ एक पांच आठ, नौ एक पांच आठ चार नौ। मुझे ये पता है कि लास्ट में अगर चार नौ है तो इकाई का अंक तीन या सात आएगा, जो हर ऑप्शन में दे रखा है आपको, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो अपन एक काम करते हैं, इसमें दो दो के जोड़े बना लेते हैं। ये लो बना लिए दो दो के जोड़े। अब बताओ ये 91 कौन सी संख्या को खुद से गुणा करूं तो उसके नजदीक आएगा, ठीक है। तो मैं कर सकता हूं नौ नब्बे इक्यासी, मतलब नौ से स्टार्ट होगी, सारी नौ से स्टार्ट हो रही है, ठीक है। नौ नब्बे इक्यासी, अगर इक्यासी में घटा लूं इसमें से तो दस बचेगा, कितना बचेगा? दस, और नौ और नौ कितना हो गया? अट्ठारह हो गया, ठीक है। अब मुझे बताओ लास्ट में क्या उतार लूं मैं? पांच आठ उतार लूं, ठीक है, जोड़ा उतार लिया। अब बताओ इससे अठारह के आगे कौन सी संख्या उतारूं? तो अठारह के आगे मुझे अगली संख्या अठारह पांच नब्बे होता है, नौ हजार के करीब हो जाएगा, तो नौ हजार के करीब पांच से आएगा। हाँ जी, पांच से आएगा, तीन से नहीं आएगा। अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तीन चौवन, पांच हजार आएगा, तो पांच वैल्यू रख लेता हूं। तो ये देखो पांच पांच कितना हो गया? पच्चीस, आठ पांच चालीस और दो बयालीस, चार कैरी फॉरवर्ड करेगा, पांच और चार कितना? नौ सौ पच्चीस। तो अगला डिजिट आएगा नाइन फाइव, ठीक है, और अगला डिजिट नाइन फाइव आएगा तो इनको ऐड कर लेता हूं, पांच और पांच कितना हो गया? दस, और ये आठ और एक नौ, एक सौ नब्बे हो गया, ठीक है। अब देखो यहां लेस कर लो, सब्सट्रैक्ट कर लो इनको, तो ये बचेगा कितना? तीन, और यहां भी तीन बचा, और नौ में दस में से नौ गया कितना बचा? एक, और आगे से फोर्टी नाइन उतार लिया, ठीक है। ये हो गया तेरह हजार तीन सौ उनपचास हो गया, ठीक है। अब आपको ये सोचना है कि पहले आया नौ, फिर उसके बाद में पांच, नौ और पांच कौन कौन से ऑप्शन में है? नौ और पांच फर्स्ट में नहीं है, नौ और पांच फोर्थ में नहीं है, तो नौ और पांच अब बताओ तीन आएगा या चार? तो मुझे एक बात बताओ, तेरह हजार के करीब मान लाना है, तेरह हजार के करीब मान आएगा सात से, किससे आएगा? हाँ जी सात से आएगा, तो यहां पे सात पुट कर देता हूं और अगेन सात पुट कर देता हूं, ये आपके पास में तेरह हजार, तेरह हजार तीन सौ, एक्यूरेट तीन सौ उनपचास ही आएगा। ओके, तो इस प्रकार से आपके पास में ये आंसर आ गया नाइन फाइव सेवन, तो नौ सौ सत्तावन का वर्ग ये होता है संख्या, या इसका वर्गमूल नौ सौ सत्तावन होगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, one forty eight number question, one forty eight number question देखो भाई, हाँ जी 148 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि पी की आय क्यू की आय से 40 प्रतिशत अधिक है। सिंपल सा एक ट्रिक भी होता है, ए बटा सौ प्लस माइनस ए इंटू सौ कर दो सीधा, ठीक है। तो ए बटा सौ प्लस माइनस ए इंटू सौ कर दो, या फिर पी की आय क्यू की आय से 40 प्रतिशत अधिक है, तो क्योंकि 100 है तो पी की कितनी है 140। बेसिक से ऐसे कर लो कि क्यू की आय पी की आय से कितने प्रतिशत कम है, तो क्यू की आय पी की आय से 40 प्रतिशत 40 कम है, कितने पर 140 पर 40 कम है, इंटू क्या कर दो 100 कर दो। लो भाई 20 का भाग दो बार और 20 का भाग कितनी बार है 7 बार, 7 का भाग 100 में देते हैं तो 14 से ही दो बटा सात आता है, इसका अगर डबल करेंगे, बिल्कुल शंकर राइट आपका, तो इसका 14 से ही दो बटा सात का अगर डबल करेंगे तो ये 28 से ही चार बटा सात इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है। तो 28 से ही चार बटा सात हो जाएगा, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न 141 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में है 141 नंबर क्वेश्चन, ट्रिग्नोमेट्री का प्रश्न बिल्कुल आपकी सीट में पड़ा है, ये सेम टू सेम क्वेश्चन। हाँ जी, क्या कहता है ये सर्वसमिका नंबर एक से सोल्व होता है, और ये कहता है कि cos theta plus cos square theta बराबर हमेशा एक होता है। चलो भाई कोई बात नहीं, अगर एक होता है तो मुझे तो एक चीज देखनी है यहाँ पे कि मैं कोस थीटा बराबर क्या लिख सकता हूं, मैं कोस थीटा बराबर लिख सकता हूं एक माइनस कोस स्क्वायर थीटा, एक माइनस कोस स्क्वायर थीटा और one plus sorry cos square theta plus sine square theta बराबर एक होता है, और cos square theta plus sine square theta बराबर एक होता है, तो one minus cos square theta बराबर साइन स्क्वायर थीटा होता है। तो कोस थीटा का मान कितना आएगा, कोस थीटा का मान आएगा साइन स्क्वायर थीटा, क्या आएगा साइन स्क्वायर थीटा। बहुत ही प्यारा प्रश्न है, आप अपनी सीट में जाके मिलाना, सिंपल सा क्वेश्चन है। और देखो कोस थीटा बराबर साइन स्क्वायर थीटा, तो जहां जहां साइन स्क्वायर थीटा है वहां वहां कोस थीटा लिख दो। तो साइन स्क्वायर थीटा की जगह तो मैं कोस थीटा लिख सकता हूं, ओके, साइन स्क्वायर थीटा की जगह तो कोस थीटा लिख सकता हूं। ये साइन की पावर चार थीटा है, इसको साइन स्क्वायर की होल स्क्वायर लिखा सकता हूं मैं, ठीक है। हाँ जी हाँ जी, तो साइन की पावर चार है, इसको मैं कोस स्क्वायर की होल स्क्वायर लिखता हूं, तो कोस स्क्वायर की whole square sorry sine square की होल स्क्वायर लिखता हूं, और साइन स्क्वायर कोस स्क्वायर है तो साइन स्क्वायर बराबर कोस थीटा है, तो ये कोस थीटा, तो ये one plus cos square theta बराबर अगेन कितना आएगा, एक आएगा, ठीक है। अगेन कितना आएगा आपके पास में, एक आएगा। तो ये एक कौन से ऑप्शन में पड़ा है, ये फर्स्ट ऑप्शन में पड़ा है, ठीक है। तो ये फर्स्ट ऑप्शन, तो एक बार कमेंट करके बताइएगा, ये जो 18 के करीब क्वेश्चन है उनमें से आपने लगभग बच्चों ने सही किए होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, और इसी श्रृंखला में अभी जुड़े रहिएगा, आगे भी पूरे पेपर का एनालिसिस हमारे एक्सपर्ट्स करवाएंगे आपको, तो जुड़े रहिएगा साथियों।
नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग। और हम लेकर आए हैं आपके सॉल्यूशन सीईटी पेपर का, और सभी साथी जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़े, हमारा भी मनोबल बढ़ाएं और आपका जो प्रयास के साथ बात देना चाहूँगा हमारे महिपाल जी सर, और मालूम है और जिस तरफ भी चल पड़ेंगे रास्ता बन जाए। विद्यार्थी आप विद्यार्थी वर्ग को मैं यही कहूँगा, अभ्यर्थियों आपको चिंता करने की, आप तो एक लगन के साथ चलिएगा, इस तरह से आप जो हैं सफलताओं को हासिल करते जाएंगे। नमस्ते ऑल ऑफ you, Shankarlal जी नमस्ते। क्या बैठ गई, क्या बैठ गई की? हाँ जी हाँ। अब देखिएगा आपके सामने क्वेश्चन नंबर एक है कि मोर का पर्यायवाची नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एक जो आपके सामने है, मोर का पर्यायवाची नहीं है, तो इसका सही आंसर भी होगा कि केसरी नहीं है मोर का पर्यायवाची। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो है कि निम्नलिखित में से कौन सी लूणी नदी की सहायक नदी अरावली की पहाड़ियों से उद्गमित नहीं होती है? इसका सही आंसर है जोजड़ी। जोजड़ी जो है पोंडलू गांव से निकलती है, वहाँ एक छोटा सा एक उच्च पर्वतीय वहाँ से निकलती है, तो जोजड़ी इसका आंसर होगा, नंबर दो होगा। जी जी, रूम नंबर इक्कीस से मोटिवेशनल कोट्स। अच्छा अच्छा, राम राम जी, राम राम जी। फिर आपके नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार के विंडीज टेन कौन सा फाइल सिस्टम प्रयोग करता है? का पहला विकल्प है एन टी एफ एस का प्रयोग करता है। ठीक है, फिर है क्वेश्चन नंबर पाँच है कि सोहा मिनी का शुद्ध, मिनी का शुद्ध रूप, तो बी ऑप्शन इसका होगा कि सोहा मिनी। आप पेपर से इसको मिलाते चले। जी नमस्ते जी, नमस्ते। और नमस्ते जालौर से भी मेरे अनुज हैं, भी नमस्कार मेरा। फिर इसके बाद में आपके नेक्स्ट में क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ कि निम्न में से किस उपकरण में एक बेलनाकार ड्रम एक फोटो रिस्पेक्टर कह, कहते हैं? तो इसका सही आंसर नंबर चार है कि लेजर प्रिंटर को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर नौ जो है कि किस रियासत में रघुवर दयाल गोयल ने 1942 में प्रजामंडल की स्थापना की? इसका दो नंबर विकल्प है कि बीकानेर रियासत में की।
कि बीकानेर रियासत में की। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन है कि कंप्यूटर डिवाइस मुख्य रूप से हार्ड कॉपी प्रदान करने के लिए उपयोग में आता है, तो इसका जो है वो सही विकल्प होगा आपके नंबर चार कि प्रिंटर आता है। कंप्यूटर डिवाइस में मुख्य रूप से हार्ड कॉपी प्रदान करने में प्रिंटर को लिया जाता है। फिर है भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम वर्ष, गुड इवनिंग सुनील जी, अधिनियम वर्ष में लागू हुआ तो उन्नीस सौ बहत्तर में इसे लागू किया गया था, भारतीय वन्यजीव अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में। रीट में भी ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे क्या सर? बिल्कुल रीट में आएंगे, लेकिन वो इस पैटर्न से थोड़े अलग आएंगे, आपको इतना चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है सुमन। फिर स्वामी दयानंद सरस्वती का संबंध राजस्थान के किस जिले से रहा है? स्वामी दयानंद सरस्वती का संबंध अजमेर से रहा है। का बी विकल्प आपके क्या होगा, सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट, अच्छा अच्छा अच्छा, एक बार देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिल्कुल साफ स्लाइड्स आपके सामने आ चुकी। अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह है। स्वस्थ बैक्टीरिया जो जठरांत्र तंत्र नली में बी कॉम्प्लेक्स विटामिन को संश्लेषित संश्लेषित करता हुआ है, तो ये विकल्प इसका सही होगा। जी जी, प्रिंटर बिल्कुल सही बताया आपने शंकर जी। ठीक है, Sunil ji good evening, Sonam ji good evening. ठीक है, नेक्स्ट में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप जोड़ते चलें। अहिरबाटी बोली मुख्य रूप से राजस्थान के किस जिले में बोली जाती है? अलवर में अहिरबाटी बोली, ठीक है, जहाँ यदुवंशी एरिया है, यदुवंशी क्षेत्र, वहाँ ही बोली जाती है। आर प्रज्ञानंदा, एक नई लड़की बहुत ऊर्जा के साथ में हमारे यहाँ पर तो खेल में प्रदर्शन कर रही है और वो शतरंज की बड़ी खिलाड़ी। तो डी विकल्प इसका क्या होगा, सही होगा कि ये आपके शतरंज से संबंधित। सूर्य को जानने के लिए नासा द्वारा प्रक्षेपित अंतरिक्ष यान है। तो यान पूछा है, ये बड़ा कंफ्यूजिंग करने वाला क्वेश्चन। प्रोविंसन तो भेजा गया वो था आपके उपकरण, और यान था पार्कर सोलर प्रोब, तो बी विकल्प इसका क्या होगा, सही होगा। मामला गंभीर है सर, रेट में यह पैटर्न रहा तो ना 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 इतना पैटर्न नहीं रहेगा, क्वालिफाइंग एग्जाम का थोड़ा सा टफ होता है। इसके बाद में नेक्स्ट है आपके क्वेश्चन नंबर अठारह। अठारह जो क्वेश्चन है उसका आंसर आपको सर ने बता ही दिया, मैथ का क्वेश्चन है। फिर ग्रेगर मेंडल ने आनुवांशिक प्रयोग के लिए पादप का पादप प्रयोग के लिए पादप का प्रयोग किया था, तो इसका तीसरा विकल्प है पाइसम सेटाइवा सेटाइवम, ये इसका तीसरा विकल्प सही होगा। फिर शांति और अहिंसा विभाग गठित करने वाला देश का पहला राज्य आपके राजस्थान रहा है, अशोक गहलोत जी की बड़ी पहल रही है ये। और इसके बाद में इक्कीसवां क्वेश्चन है कि एक नवंबर 2022 को किस संस्थान द्वारा फाल्कन हैवी रॉकेट लॉन्च किया गया? तो स्पेस एक्स, ये एलन मस्क की कंपनी है, टेस्ला की जो मालिक है उनकी कंपनी स्पेस एक्स, उसने फाल्कन हैवी रॉकेट जो है वो हाल ही में लॉन्च किया। फिर राजस्थान में पेट्रोजोन कहाँ स्थित है? तो पेट्रोजोन जो है रिको की सहायता से बाड़मेर में बनाया जा रहा है, यहाँ पर स्थापित किया जा रहा है पेट्रोजोन जो राजस्थान का है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल लेकर आएंगे, हाँ बिल्कुल दो चार मिनट का बिल्कुल दिलवाएंगे, आप चिंता मत कीजिए। फिर आपके नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है डीपी सिंह जी, आप चिंता मत कीजिए।
सर का बहुत जल्द आपके बीच जो है मोटिवेशनल करवाएंगे। फिर है आपके निम्नलिखित में से किस शब्द में द्वंद्व द्वंद्व समास नहीं है, तो इसका दूसरा नंबर होगा शुभागमन में नहीं है द्वंद्व समास, ठीक है। फिर इसके बाद में ग्लूटेन मुक्त आहार उन रोगियों के लिए प्रस्तावित किया जाता है जो पीड़ित हैं, इसका तीसरा विकल्प सही होगा सीलियक रोग से। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप चिंता मत कीजिएगा, जल्द मैं इस बात को सर के सामने रखूंगा। फिर choose the appropriate one word substitute, one who plans and draws the design of buildings and superintendents their construction, का सही विकल्प होगा आर्किटेक्ट। ए विकल्प जो है, A option is right option. फिर रीड द फॉलोइंग पैसेज, ये पैसेज वाला क्वेश्चन, और पैसेज वाला जो क्वेश्चन है इसका जो विकल्प है वो आपके बी सही है। आप सीधा इसको देख लें, इसका सही आंसर है some people like idleness of mind and body, sorry four number विकल्प सही होगा इसका D, idle persons harm to others. Four number विकल्प इसका क्या है, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है तो ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर सत्ताईसवां, और सत्ताईसवां ये रीजनिंग का क्वेश्चन है कि आंसर फिगर को आपको देख, और इसका दो नंबर विकल्प सही होगा, बी विकल्प इसका क्या है, सही है। नेक्स्ट है आपके अट्ठाईस खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का पांचवा संस्करण, हाल ही में इसके बड़े ऐड भी आपको देखने को मिले, और ये मध्य प्रदेश से शिवराज सिंह चौहान जी का एक बड़ा सपना। सर बहुत बुरा गया, कोई ना निकिता जी सब कुछ ठीक होगा, ऐसा ना सोचे, आप मिलाकर देख लें एक बार। फिर Rajasthan spinning and weaving mill कहाँ स्थापित की गई है? स्पिनिंग एंड वीविंग मिल जो है वो आपके भीलवाड़ा में है, ठीक है, ये विकल्प इसका सही है। फिर मुगल शासकों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंधों के कारण जयपुर कछवा शासकों द्वारा जारी किए गए सिक्के कहलाते थे, तो वो आपके झाड़साई कहलाते। बी विकल्प इसका क्या होगा, सही होगा। और ये क्वेश्चन कई बार हर अमूमन एक एग्जाम छोड़कर एक एग्जाम में आता रहता है। फिर इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके थर्टी वन क्वेश्चन है कि राजस्थान के किस जिले में बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजना परवन निर्माणाधीन है? परवन आपके झालावाड़ और बारां से इसका रिश्ता है। सुधांशु जी नमस्ते, और झालावाड़ से है, ये विकल्प इसका सही होगा। नेक्स्ट है कालीबंगा का उत्खनन कार्य कितने स्तरों में किया गया है? कालीबंगा उत्खनन का कार्य पांच स्तरों में किया गया है, तो इसका ए विकल्प सही होगा। बिल्कुल सुधांशु जी आपने सही लिखा। फिर एस डी रैम से तात्पर्य है, तो इसका पहला विकल्प सही होगा सिंक्रोनस डायनामिक रैम जो है एस डी रैम का, ये क्या होगा, पूरा नाम होगा। बिल्कुल बिल्कुल। फिर इसके बाद में हेमेंद्र हेमानंद विश्वाल राज्य के प्रथम आदिवासी मुख्यमंत्री थे। हेमानंद विश्वाल जो हैं वो उड़ीसा के रहे हैं, ठीक है। उनके बाद टू बी कंटिन्यूस नवीन पटनायक और उनके पिताजी जो है देवी पटनायक। फिर आपके छिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर राष्ट्र के नाम अपने संबोधन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस वर्ष तक विकसित भारत की घोषणा, दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित भारत की घोषणा वर्तमान के जो प्रधानमंत्री मोदी।
नेक्स्ट में आपके क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है थर्टी सिक्स, प्रसिद्ध बम नृत्य राज्य के किस जिले से, बम नृत्य का संबंध भरतपुर से है, ठीक है। बम, चरी, लांगुरिया ऐसे नृत्य होते हैं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। फिर है आपके रिम्बस वाला ये क्वेश्चन थर्टी सेवन और थर्टी सेवन क्वेश्चन का आंसर आपको बता दिया जाएगा। फिर है निम्न अक्षरों के समूह कौन से अक्षर के अक्षरों का आ, पर होता है, तो अड़तीसवें क्वेश्चन का पहला विकल्प सही, ए विकल्प सही होगा, आपको ये ध्यान में रखना। फिर है वह बाल बाल बच्चा का इंग्लिश क्या है, तो he had a narrow escape, he had a narrow escape is the right answer of the वह बाल बाल बच्चा, ये आपके हिंदी में दिया है। फिर abolish, know about it, what is the meaning of the abolish, तो ये है एरा एरेडिकेट होता है, एराडिकेट है, ये इसका आंसर होगा, पहला विकल्प सही होगा। फिर भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान संशोधन प्रक्रिया दी गई है, तो ये अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में दी गई है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में ये सुविधा आपके दी गई है। इसके बाद में आपके नेक्स्ट है बयालीस क्वेश्चन कि अल्कोहल और जल के मिश्रण को सबसे अच्छी तरह से अलग किया जा सकता है, तो इसका पहला विकल्प सही होगा कि प्रभाजी आसवन द्वारा ये किया जा सकता है। बिल्कुल बिल्कुल करेंगे जी, कार्रवाई करेंगे, और ये तो संस्थाएं करती हैं, जांच एजेंसियां करती हैं, ये हमारे स्तर का भी नहीं है, लेकिन फिर भी आप कह रहे हैं तो इसको। फिर आपके ग्रेफाइट में विभिन्न परतें एक साथ आयोजित रहती हैं, तो ये एक साथ दुर्बल वांडर वॉल्स में एक साथ ये क्या होती हैं, आयोजित होती है। चौथे नंबर का विकल्प इसका सही होगा। इसके बाद में आपके खाद्य संख्या के अनुसार मनुष्य होता है, तो ये आपके 45 क्वेश्चन का भी आपको आंसर बता दिया जाएगा। इसके बाद में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन वर्ष तो है ये उन्नीस सौ उनहत्तर में आपके क्या किया गया, स्थापित किया गया। फिर मध्यम पुरुष सर्वनाम का प्रयोग किस वाक्य में किया गया, 47 क्वेश्चन का सही है, आप बीमार हो गए, सी विकल्प इसका क्या होगा, सही होगा। इसके बाद में है fill in the blank with the correct determiner choosing from the options below, there is milk in the glass, you can use it to make tea. का तीसरा नंबर का ए लिटिल, ये सी विकल्प इसका क्या होगा, सही होगा। तो ऐसे ब्लॉक करो जी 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 जी। फिर आपके 49 क्वेश्चन कि रानीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य, रानीपुर हाल ही में टाइगर प्रोजेक्ट बना और इसका संबंध उत्तर प्रदेश से है, चौवनवे टाइगर प्रोजेक्ट के लिए है और रानीपुर, लेकिन आप ये ध्यान रखना वन्यजीव अभ्यारण्य पूछा है तो ये कहाँ पर है, उत्तर प्रदेश। फिर इसके बाद में आपके नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, ये मैथ के क्वेश्चन है जो सर ने आपको बता दिए, बहुत अच्छे से बताया कमल जी सर। फिर निम्नलिखित में से कौन सी चित्रशैली गीत गोविंद पर आधारित चित्रों के लिए जानी जाती है? मेवाड़ चित्रशैली गीत गोविंद पर जानी जाती है, गीत गोविंद शैली के लिए जानी जाती है।
52 क्वेश्चन। फिर है आपके 53 क्वेश्चन, बहुत सरल और साधारण क्वेश्चन है इंग्लिश का कि choose the correct indirect speech. Indirect direct ये इंग्लिश के मतलब बड़ी अहमता रखते हैं इंग्लिश, और का जो सही आंसर होगा he said to her if what you say is true I must go to the police का जो है फोर्थ ऑप्शन होगा he said that if what she said was true must go, ठीक है ना। डी विकल्प इसका क्या होगा, सही होगा। क्वेश्चन नंबर 55 है कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कब लागू हुआ, तो ये इस क्वेश्चन पर आपको बोनस दिया जाएगा। देखो मैं आपको बता दूं कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम जो है ये अक्टूबर 2005 का रहा। फरवरी 2006 में इसे क्या किया गया था, लागू किया गया, और 2009 में इसका नाम बदला गया था, मनरेगा इसका नाम किया गया था, ठीक है। और हाँ जी बैठ गई क्या सुमन जी? अच्छा अच्छा, बैठी कि नहीं बैठी? बोनस प्रश्न है सर यह, तो बिल्कुल बोनस मिलेगा, 100% पर बोनस, ठीक है। वो संस्था जो भी ऑर्गेनाइज करवा। फिर है एक कूट भाषा में debater D E B T O R और को D G F T Q भी लिखा जाता है, ठीक है। इसका सही विकल्प आपके ए होगा। मैं आपको सीधे सीधे आंसर बता दूं कि आपका बहुत नेट खर्च होता है। फिर है इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण है, तो इसका सही विकल्प ए होगा आपके बेंजीन का नाइट्रीकरण, ठीक है। मेरे साथ आंसर भी लगा, हाँ बिल्कुल डीपी सिंह, हाँ बिल्कुल आप सही कह रहे हो। फिर इसके बाद में आपके क्वेश्चन नंबर है 58 कि बरखान स्थलाकृति निम्न में से किस भौतिक प्रदेश से संबंधित, मरुस्थलीय प्रदेश से संबंधित। फिर आपके किस शब्द में अव्ययीभाव समास नहीं है, ठीक है, तो अव्ययीभाव समास सज्जन में नहीं, ये आपको ध्यान में रखना है, किसमें नहीं है, सज्जन में। तो 59 का सी विकल्प आपके क्या होगा, सही होगा, ठीक है। फिर फिशर टॉप्स संश्लेषण में काम आने वाले मुख्यतः उत्प्रेरक हैं, चौथा विकल्प सही होगा डी कोबाल्ट, ठीक है। अच्छा सर लाइब्रेरी वाले, हाँ हाँ जी। फिर इसके बाद में आपके है कि राजस्थान के कितने जिलों में डांग क्षेत्र विकास कार्यक्रम, डांग क्षेत्र विकास कार्यक्रम दो संभागों में चल रहा है, कोटा और भरतपुर, और इनके चारों जिले इसमें सम्मिलित है, ठीक है। तो कुल मिलाकर कितने भाई, चार भरतपुर के और चार कोटा के, कुल मिलाकर जिले कितने हो गए, आठ हो गए। ये आपको ध्यान में रखना है। डांग विकास बोर्ड के चेयरमैन लाखन सिंह, वर्तमान में करौली से एमएलए, ये आपको ध्यान, लाखन सिंह खटकड़, ठीक है। इसके बाद में आपके क्वेश्चन जो है वह आपके नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव है, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है और ये मैं आपको इरेज करके दिखा देता हूँ। क्वेश्चन जो है वो ये है कि निम्न में से कौन सा ग्राम पंचायत की आय का स्रोत में से कौन सा ग्राम पंचायत की आय का स्रोत? इसका सही विकल्प है भूमि कर जो है ग्राम पंचायत की आय का स्रोत होता है। जी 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 ठीक है। फिर इसके बाद में किस समिति की सिफारिश पर उन्नीस सौ अट्ठावन में राजस्थान उच्च न्यायालय की जयपुर बेंच को किया गया? तो नंबर तीन है सत्यनारायण राव समिति की सिफारिश पर जयपुर बेंच समाप्त किया। ठीक है, जितने भी लोग डीपी सिंह जी लाइब्रेरी में बैठे हैं सबको शेयर कीजिएगा, सबको जोड़िएगा, देखते चलेगा, इतना फास्ट और सबसे सटीक सॉल्यूशन आपके बीच। फिर है क्वेश्चन नंबर अड़सठ के सिक्सटी थ्री क्वेश्चन जो है एक बार देख लें आप, थ्री को मैं एक बार बता दूं, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री जो है वो देख लीजिए कि राजस्थान में डॉक्टर सविता बेन अंबेडकर अंतर्जातीय विवाह योजना के अंतर्गत जोड़ों को कितना इनाम दिया जाता है? पाँच लाख रुपए का इनाम दिया जाता है। सिक्सटी थ्री क्वेश्चन, ठीक है ना। हाँ सर, डांग और जनजाति दोनों ही आठ जिले, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है आपके कि निम्नलिखित में से कौन सा पुल रूस तथा यूक्रेन को जोड़ने वाला लिंक था? तो वो केर्च ब्रिज था जो यूक्रेन की आर्मी ने हाल ही में उड़ा दिया। केर्च ब्रिज और ये क्रीमिया के अंदर है और ये बहुत बड़ा सपना था पुतिन साहब का, जो इसको ध्वस्त कर दिया जेलेंस्की। के बाद में आपके fill in the correct word, both Mansi and Mili, ठीक है, तो थर्ड विकल्प होगा know the answer, both Mansi and Mili know the answer. फिर आपके सेवेंटी कि ज्ञापन के विषय में असत्य कथन है। नंबर तीन है कि किसी सार्वजनिक सभा के लिए कर्मचारियों को आदेश दिया जाता है। सी विकल्प इसका सत्तरवें क्वेश्चन का। फिर आपके क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है कि एक मानव कायिक कोशिका में गुणसूत्र होते हैं। एक मानव कायिक कोशिका में, ठीक है, आपके छियालीस गुणसूत्र होते हैं, फोर्टी सिक्स, ये आपको ध्यान में रखना है, प्लीज आप चेक करके अच्छे से करेक्टली। फिर आपके इसके बाद में है कि राज्य मंत्री परिषद अपने पद पर बना रहता है, अर्थात पर्यंत स्पीकर, पार्टी अध्यक्ष, राज्यपाल और मुख्यमंत्री। आप भी अपने जवाब लिखते रहें बिल्कुल, जिससे कि हमारा हौसला बढ़ता रहेगा और हम इसी तरह से सॉल्यूशन आपके बीच लेकर, सबसे पहले सटीक सॉल्यूशन लेकर आपके बीच, ठीक है। तो सही जो होगा तिहत्तरवें नंबर का वो तीन होगा, राज्यपाल। राज्य मंत्री परिषद अपने पद पर कब तक बनी रहती है? कि राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत तक बनी रहती है। फिर आपके मेमो एक शब्द है, इसका अर्थ क्या होता है? कि मेमो का अर्थ है चौहत्तर क्वेश्चन जो है शपथ पत्र, प्रस्तुति, अर्ध सरकारी पत्र और ज्ञापन। कि मेमो क्या होता है? एम ई एम, ये अभी आपको बता दिया जाएगा मेमो का आंसर। फिर सीताबाड़ी में किस जनजाति से संबंधित मेला लगता है? तो चित्र का ए विकल्प सही होगा, सहरिया, ठीक है ना। इसके बाद में अवतल लेंस से प्रतिबिंब हमेशा होता है, उल्टा एवं वास्तविक, तो इसका सीधा एवं आभासी होता है। फिर है सैम्बो लापुंग का किस खेल से संबंधित है? तो ये वेट लिफ्टिंग के लिए प्रसिद्ध है। पूर्वोत्तर भारत से जितने भी खिलाड़ी आते हैं उनमें ज़्यादातर खिलाड़ी जो हैं वो वेट लिफ्टिंग से संबंधित है। तो सैम्बो लापुंग जो वेट लिफ्टिंग या भारोत्तोलन से संबंधित अपना इनका संबंध है। फिर इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 78 है, बड़ा ही सरल और आसान क्वेश्चन है 78 क्वेश्चन, एक बार आप इसे देख लें। और 78 क्वेश्चन जो है वो ये है कि हीराकुंड बांध निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? हीराकुंड बांध उड़ीसा में और महानदी पर है। उड़ीसा में ये कहाँ पर है? महानदी पर। सर उत्तर लिखें तब तक तो आप तीन बता देते हो, अच्छा ऐसा है क्या? जी जी जी, काफ़ी मतलब हम लोग तो आपके नेट को बचाने के लिए डीपी सिंह जी ऐसा करते हैं, ठीक है ना। तीन साथी चलाकर बैठिएगा तो कुछ ठीक हो जाएगा, ठीक है ना। फिर इसके बाद में लाख कीट के किस भाग से लाख का श्रवण होता है? तीसरा विकल्प सही होगा कि त्वचा से, ही विकल्प इसका सही होगा। फिर इसके बाद में है कि यदि निम्नलिखित शब्दों को वर्ण क्रमानुसार व्यवस्थित किया जाए तो कौन सा शब्द मध्य में आएगा? ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन है चेक, चेरुट, चीज, चेरिस और चेमिस, क्या इनको वर्ण वर्ण क्रमानुसार व्यवस्थित किया जाए तो कौन सा शब्द मध्य में आएगा? चेरिस, चेमाइस, चेक और चीज। ठीक है, अब भी आपको इसका भी हम आंसर बता देंगे नेक्स्ट में। फिर आपके क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, इसके बाद अंग्रेजों ने अमीर खां को किस वर्ष टोंक के नवाब की मान्यता? 1817 ईस्वी में। फिर राजस्थान के 1817 में, ये आप ध्यान में रखना, अमीर खां को किस वर्ष टोंक, थोड़ा सा स्पीड को हम कम कर लेंगे। राजस्थान के किस जिले में जिप्सम का उत्पादन सर्वाधिक? बीकानेर में। ठीक है, बीकानेर में जामसर की बहुत बड़ी खान है, जिप्सम प्रसिद्ध खान है। इसके बाद में आपके है नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आप देख लीजिएगा 83 है कि राजस्थान के मरु क्षेत्र हेतु जल पुनर्गठन परियोजना का वित्त पोषण किस एजेंसी ने किया? तो इसका सही जो आंसर नेट लगे सर, हाँ तो वो सोचना पड़ता है आप लोगों के लिए, बहुत कुछ सोचता है प्रयास। तो फिर है कि न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी का सही आंसर होगा ए। फिर इसके बाद में कि सामान्य मानव नेत्र के लिए दूर बिंदु होगा। सामान्य नेत्र के लिए देखो ये सुबह भी आपके आया था और इसका दूर बिंदु जो होगा वो अनंत पर होगा, बी विकल्प इसका क्या होगा? सही होगा। समीप का पूछा था भाई कितनी दूर, 25 सेंटीमीटर था, और अब अनंत पूछा कि दूर है तो क्या होगा?
इसके बाद में I somehow manage to walk the broken bridge, मैं आपके चार नंबर विकल्प I somehow manage to walk across the broken bridge, ठीक है, ये इसका विकल्प होगा, डी विकल्प होगा। जी जी आ, जाम सर, बिल्कुल डीपी सिंह जी जी, ठीक है ना। इसके बाद में कि नमदा के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है, ये आप सभी को आता है, इसके लिए टोंक प्रसिद्ध, सी विकल्प इसका क्या होगा, सही होगा। नेक्स्ट है कि पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन बनाने के लिए पेज कहलाता है। पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन बनाने के लिए पेज स्लाइड कहलाता है। बी विकल्प इसका क्या होगा, सही होगा। जी जी नमदा टोंक, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इसी तरह से आप हमारा जोश बढ़ाते रहिएगा, आंसर लिखते रहिएगा और हम फटाफट सॉल्यूशन। एक एक शब्द का सही संधि विच्छेद है, कि एक एक का सही संधि विच्छेद है का तीन नंबर विकल्प सही होगा, एक प्लस, ठीक है ना जी। फिर राज्यपाल की अनुपस्थिति में उनके दायित्वों का निर्वहन कौन करता है? दो नंबर उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो हैं राज्यपाल के जो दायित्व होते हैं उनका निर्वहन करता है अनुपस्थिति, ठीक है ना, ये आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन नंबर आपके 90 है कि अर्धचालक गुणों के कारण कंप्यूटर, टीवी आदि में उपयोग की जाने वाली अधातु है, वो है सिलिकॉन। तो इसका डी विकल्प आपके सही होगा, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। फिर इसके बाद में बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेलों 2022 में भारत ने पदक जीते, इकसठ पदक जीते, डी विकल्प इसका भी सही होगा जी, ठीक है ना। क्या राज्यपाल राज्य के विधानमंडल के सत्र में रहने के दौरान अध्यादेश जारी कर सकता है? बिल्कुल नहीं कर सकता, ठीक है, ओके। डी विकल्प इसका क्या होगा, सही होगा। फिर बाड़मेर जिले में अच्छी किस्म के लिग्नाइट के निक्षेप कहाँ मिलते हैं? कपूरडी मिलते हैं, कपूरडी, जालिपा, जोगेश्वर तालाब, भातका, सेव, थुम्बी, ये सारे गिरल, ये सब बाड़मेर में है। इसका सही विकल्प डी होगा, कपूरडी इसका सही आंसर होगा जी। पूर्व भारत का वीर, जय श्री राम जी, ठीक है, R S Shekhawat ji D, very good. फिर इसके बाद में आपके क्वेश्चन नंबर जो है वो है आपके 94 क्वेश्चन है कि पोर्ट्रेट व लैंडस्केप विकल्प हैं, पोर्ट्रेट और लैंडस्केप किसके विकल्प हैं? पेज लेआउट का, का चौथा विकल्प होगा पेज ओरिएंटेशन का विकल्प, ठीक है। इसके बाद में है रम्मत लोकनाट्य राजस्थान के किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये जैसलमेर और बीकानेर का प्रसिद्ध है रम्मत लोकनाट्य, ठीक है। फिर भारत सरकार ने कब तक टीबी मुक्त का, तो ये 2025 तक का इन्होंने अभियान अपना रखा है, 2025 तक टीबी मुक्त हो।
फिर यदि एक व्यक्ति का रक्त ए बी माइनस है तो कौन से उसे रक्तदान कर सकता है? ठीक है, ये आपको बता देंगे। ठीक है, इसके बाद में है कि थेवा कला के लिए प्रसिद्ध परिवार कौन सा है? 98 सोनी परिवार। बी विकल्प इसका क्या होगा? ही होगा। ठीक है, इसके बाद में आपके क्वेश्चन नंबर हंड्रेड आपके आता है और बहुत सरल 99 क्वेश्चन। जिला न्यायाधीश नियुक्त किए जाते हैं, राज्यपाल के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। ठीक है, फिर इसके बाद में है हाथी परियोजना कब प्रारंभ की गई? देखो हाथी परियोजना में थोड़ा कंफ्यूजन कर दिया क्योंकि 92 में है, लेकिन अप्रैल भी दे दिया, फरवरी भी दे दिया। तो ये फरवरी उन्नीस सौ बानवे में आपके हाथी परियोजना प्रारंभ की गई। बिल्कुल बिल्कुल, तेज कवि की भी, हाँ, लेकिन सौवें क्वेश्चन का आपके आंसर डी होगा। फिर इसके बाद में राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल एक समिति की अनुशंसा पर करती है। 101 का सही जो आंसर होगा वो आपके चार नंबर होगा, मुख्यमंत्री। डी विकल्प इसका सही होगा। फिर जयपुर के किस दुर्ग में तोप बनाने का कारखाना है? जयपुर के किस दुर्ग में तोप बनाने का कारखाना है? ये जयगढ़ के किले में तोप बनाने का क्या है? कारखाना। फिर है क्वेश्चन नंबर 103 कि रमन मैग्सेसे पुरस्कार विजेता इला भट्ट, इला भट्ट जो है इनका हाल ही में निधन हुआ है और ये सेवा नामक संस्था की इन्होंने स्थापना की, सेवा नामक संस्था की क्या की स्थापना की इला भट्ट ने। इसके बाद में आपके क्वेश्चन है जो है वह 104 क्वेश्चन है कि जब कई सूचियों में डाटा बदल जाता है वह सभी सूचियां सभी सूचियां अपडेट नहीं होती, इसकी वजह से है। इसका दूसरा विकल्प सही होगा, डाटा इंस्टेंसी के रूप में ये होगा, बी विकल्प इसका। फिर इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 105, a tender is a written information invitation. ठीक है, तो इसका जो विकल्प सही होगा वो तीन नंबर सही होगा कि send to potential suppliers of goods and service. C विकल्प इसका क्या होगा? सही होगा। बिल्कुल राकेश जी ए, मानवाधिकार आयोग वाला क्वेश्चन सेम टू सेम प्रयास की टेस्ट, बिल्कुल बिल्कुल। देखो इस चीज़ के आप ही इसे बता सकते हैं, हमारा तो दर्पण आप ही हैं, तो आकलन करते हैं हमारी टेस्ट सीरीज का हमारे टीचर, ठीक है ना। फिर आपके question number 106, the father of artificial intelligence, ये बड़े चर्चित भी हैं, जॉन मैकार्थी, सी विकल्प इसका होगा। और फिर है प्रत्येक में कौन सा उपसर्ग है? प्रति, प्रह, प्रय, प्रति, मैं आपके डी विकल्प आपके सही। फिर इसके बाद में कि निम्न में से किस हड़प्पाकालीन स्थल से सूचना पट अभिलेख का साक्ष्य मिलता है? का पहला विकल्प सही है, धोलावीरा से मिलता है। तो आठवें क्वेश्चन का आपके जो है विकल्प मैंने आपको बता ही दिया है। फिर इसके बाद में 109 क्वेश्चन है, हिमालय के निम्नलिखित चोटियों में से जो नेपाल में नहीं है, कामेत है, कामेत उत्तराखंड में है, ठीक है। जास्कर हिमालय का पार्ट भी मानते हैं और ये कुमायूं हिमालय में भी आती है। ये जो है आपके नेपाल में नहीं है, बाकी नेपाल में मकालू ठीक है, इसके बाद में पेटेंट मापदंड में क्या सम्मिलित है तो आपको बता दिया जाएगा। फिर है निम्न में से कौन सी लो एस की किस्म है, तो लो एस की किस्म 111वें क्वेश्चन का ए विकल्प सही है, हेमिट। हमने तो रिट का पढ़ा पर प्रयास के प्रश्न मिले। Thank you thank you thank you. ठीक है, फिर है रक्तचाप को संतुलित रखने से निम्नलिखित में से किस व्याधि से बचा जा सकता है, तो तीसरा विकल्प सही है, हृदयघात से, हार्ट अटैक से बचा जा सकता है। ठीक है, फिर इसके बाद में क्वेश्चन जो है वो आपके 114 क्वेश्चन है, 114 क्वेश्चन। भारतीय संविधान में संघीय शब्द, ठीक है, तो इसका दूसरा विकल्प आपके सही है, ठीक है, कहीं भी प्रयुक्त नहीं हुआ है, संघीय शब्द कहीं प्रयुक्त नहीं हुआ है। फिर निम्नलिखित में से कौन एक ऑटो इम्यून रोग है? ऑटो इम्यून रोग जो है ये पहला विकल्प है, रेम्यूटे, रेम्यू, रेयूमेटाइड आर्थराइटिस जो है ये जो है ऑटो इम्यून। इसके बाद में है शब्द संकर ओज किसने प्रतिपादित किया, तो इसका पहला विकल्प है जीएस सल ने 1914 में, ठीक है ना, ओके। फिर इसके बाद में thank you, निम्नलिखित में से अकर्मक क्रिया का वाक्य चुनिए, का सही विकल्प आपके नंबर दो होगा हेमलता हस्त, ठीक है ना, तो ये डी बी विकल्प सही होगा। फिर आपके 118वां क्वेश्चन सर ने आपको बताई दिया। क्वेश्चन नंबर 119वां आप देखिएगा, वन नाइनटीन क्वेश्चन है कि ये आपके रीजनिंग का क्वेश्चन है, सैंतीस, चालीस, पैंतालीस, बावन, इकसठ, बावन, बहत्तर, पिचहत्तर, ठीक है, और निम्नलिखित श्रेणी में लुप्त पद है, ठीक है, ये भी आपको राइट, thank you thank you, ठीक है, हाँ बिल्कुल आप हम आपके साथ खड़े हैं। क्वेश्चन नंबर 120वां है कि एम एस वर्ड में डॉक्यूमेंट को सेव करने की शॉर्टकट कुंजी का चौथा विकल्प सही होगा, डी कंट्रोल प्लस एस, ठीक है, जो क्वेश्चन रह गए उनके आंसर्स आपको जल्दी मिल जाएंगे। इसके बाद में है कि choose the word that is nearest in meaning to the underlined word, ये आपके पर्नीसियस है, तो पर्नीसियस है इसमें सी होगा हार्मफुल, ठीक है, कि सी विकल्प इसका सही है। फिर है कि in between Teesta and Dihang river Himalaya is known as, you know about the Himalaya also divide in four part by Sidney Burrard, का जो सही आंसर होगा वो आपके होगा असम हिमालय, कि तीस्ता और दिहांग नदी के मध्य में स्थित कौन सा हिमालय है, असम। मैं आपको बता दूं ब्रह्म आपके सिंधु और सतलज के बीच में पंजाब या कश्मीर, सतलज और काली के बीच में कुमायूं हिमालय, काली और तिस्ता के मध्य में जो है वो नेपाल हिमालय, और तिस्ता और दिहांग कहिएगा या ब्रह्मपुत्र कहिएगा असम हिमालय।
का बी विकल्प आपके क्या होगा, सही होगा। ठीक है, बिल्कुल, जय जय प्रयास जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। फिर इसके बाद में है कि कौन राजस्थान में गिद्ध संरक्षण के लिए अनुसंधान कार्य कर रहा है, ये थोड़ा सा बड़ा मतलब गहराई से दिया गया क्वेश्चन और ये करंट का क्वेश्चन है। फिर है आपके overseas economic corporation fund, Indira Gandhi नहर परियोजना, वानकी प्रोजेक्ट, ये भारत और जापान, ये विकल्प इसका सही होगा। भारत और जापान का ओवरसीज इकोनॉमिक कॉर्पोरेशन फंड हम आप लोगों को कई बार क्लासों में बताए हैं, तो ये भारत और जापान, ठीक है ना, ओके। फिर इसके बाद में है कि दो या दो अधिक राज्यों के लिए 126 क्वेश्चन देखें, राज्यों के लिए संयुक्त लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, ठीक है। Thank you जी, आपके बहुत बहुत धन्यवाद। और निम्नलिखित में से किस पादप से रेशे, तेल एवं चारा प्राप्त होता है? मूंगफली से होता है। का ए विकल्प आपके सही होगा, तो thank you भी लिखेगा। फिर आपके 128 मत्स्य संघ को बृहत राजस्थान में किस समिति की सिफारिश पर मिलाया गया? शंकर राव देव समिति। 128 का ए विकल्प आपके क्या होगा, सही होगा। अब क्वेश्चन नंबर 129 है, ठीक है, 129, तो 129 जो क्वेश्चन है ये मैथ का क्वेश्चन है, सर ने आपको बता दिया। फिर निम्नलिखित में से गौ का अनेकार्थक शब्द समूह, गौ का अनेकार्थक शब्द समूह जो ये आपके पूछा गया है कि शब्द समूह है। 130वां जो क्वेश्चन है इसका विकल्प जो है वो आपके सही होगा, एक स्वर्ग, सूर्य और बैल, 130 का ए होगा, बिल्कुल शंकरदेव समिति। फिर इसके बाद में क्वेश्चन 132वां है कि महिला पोशाक पोमचा किस अवसर पर पहना जाता है? ये शिशु के जन्म पर पहना जाता है, ठीक है, बर्थ ऑफ चाइल्ड, ठीक है ना, उस पर ये पहना जाता है पोमचा, काफी प्रसिद्ध है। और गंगा नदी की कौन सी नदी बाएं किनारे की सहायक नदी? तो देखो आपके यमुना जो है वो दाहिनी ओर से मिलती है, यमुना है, सोन है, दामोदर है, तो हुगली में जाकर मिलती है, इधर ये गंगा में मिलती है, सोन ये दाहिनी ओर से मिलती है, बाकी बाईं ओर से है, गंडक, घाघरा, कोसी, ठीक है, महानंदा, ये सब बाईं ओर की। इसके बाद में आपके जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सौ मैंने आपको बता ही दिया था और इसका सही आंसर यमुना होगा, डी एक सौ चौंतीस का डी आंसर होगा, आप ये थोड़ा सा देख, ठीक है। फिर आपके एक सौ पैंतीसवां क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय मरुद्यान कहाँ स्थित है? आप सभी जानते हैं कि राष्ट्रीय मरुद्यान जैसलमेर और बाड़मेर, डी विकल्प इसका क्या होगा, सही होगा। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 136 है, बहुत सरल और अच्छा क्वेश्चन। एक घन की सभी सतहों का रंग लाल होता है, तो ये आपको मैथ में बता दिया सर ने। इसके बाद में 137 है कि एक धातु जो एक नाभिकीय कार्बोनिल नहीं बनाती, अच्छा और एक शानदार क्वेश्चन बता दिया जाएगा। नेक्स्ट है कि बीकानेर के राठौड़री ख्यात के लेखक कौन थे?
बीकानेर राठौड़ी ख्यात के लेखक कौन थे? ठीक है, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और इसका सही जो आंसर होगा वो होगा दयालाल। ठीक है, फिर है राजस्थान के किस जिले में राज्य की दूसरी लेपर्ड सफारी शुरू की? तो ये जयपुर में की गई, क्योंकि जयपुर में झालाना डूंगरी और आमागढ़ और जो आपके जवाई बांध है वो जवाई जो आपके लेपर्ड सफारी पाली में है। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल रिवीजन बिल्कुल बिल्कुल। फिर छप्पर पर फूस न होना मुहावरे का सही अर्थ है अत्यंत गरीब होना, छप्पर पर न होना, बिल्कुल जी जी करेंगे। फिर इसके बाद में आपके क्वेश्चन जो है वो है वन फोर्टी एम एस एक्सेल में कौन सा ऑपरेटर एब्सोल्यूट सेल रेफरेंसिंग के लिए प्रयोग किया जाता है? इसका है आपके सी विकल्प सही, ठीक है, ये आप देख लें, सी विकल्प इसका होगा। ये कंप्यूटर क्वेश्चन आईसीटी। फिर कौन से कार्यक्रमों का अकाल राहत से सीधा संबंध, मरुस्थलीय विकास कार्यक्रम और सूखा संभाग कार्यक्रम के डीपीएपी आपके ड्रॉट प्रोन एरिया प्रोग्राम जो है, ये इस तो बी विकल्प इसका क्या होगा? ठीक है, फिर इसके बाद में संभव सामान्यतः बत्तीस बिट कंप्यूटर में कौन सी संख्या प्रणाली का पालन किया जाता है? तो दो जो है बी विकल्प इसका सही होगा। इसके बाद में है सही विकल्प का चयन कीजिए जिसमें लुप्त अक्षर उसी क्रम में हो। का तीसरे नंबर का विकल्प होगा डी वी बी ए, मतलब कि चार बी और ए सही विकल्प होगा। इसके बाद में आपके एक सौ छियालीसवां क्वेश्चन है, 146 क्वेश्चन, किस प्रकाशीय परिघटना के द्वारा सफेद प्रकाश का विभाजन सात संगठक वर्णों में होता है? तो इसका ए विकल्प सही है, वर्ण विक्षेप। ठीक, ठीक है। इसके बाद में आपके तेंदुआ पुनर्वास कार्यक्रम शुरू किया गया, ये थोड़ा सा संकुचित और मतलब सोचनीय प्रश्न, और इसका हमारी ओर से सही आंसर भी है कि जयपुर जनता किया गया। ठीक है, ओके, थोड़ा सा आप देखें। फिर आपके 149 क्वेश्चन है कि नोबेल शांति पुरस्कार 2022 निम्नलिखित में किस देश के कार्यकर्ताओं को नहीं दिया गया? बेलारूस के कार्यकर्ता को दिया, फाइंस के दिया, रूस के को भी दिया, दिमित्री मुएतेव को दिया गया, यूक्रेन के कार्यकर्ता को नहीं दिया गया। डी विकल्प इसका क्या होगा? सही होगा। फिर आर्टेमिस एक नामक अंतरिक्ष मिशन लॉन्च किया गया। आर्टेमिस एक बड़ा चर्चा में रहा है और ये नासा के द्वारा लॉन्च किया गया। नासा दुनिया की अंतरिक्ष एजेंसी है जो यूएसए में है और इसी तरह से हम सॉल्यूशन लेकर आपके बीच करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। और सीईटी देने वाले विद्यार्थियों को मेरी ओर से अग्रिम और डरने की आवश्यकता नहीं। तो आप लोग जो हैं बड़े समझदार हैं, अच्छी मेहनत करें। और मैं आपको एक ही बात कहूँगा, टॉपिक के साथ क्वेश्चन एग्जाम। बहुत बहुत धन्यवाद। जय राजस्थान, जय प्रयास, और इसी तरह से सॉल्यूशन आपके बीच। Thank you, धन्यवाद।